बिहाल में एक बाद फिर से करोणा का कहर शिरू हो गया है ताज़ा मामला IIT पटना से सामने आया है जहां होली की छुट्टिव के बाद घर से लौटे एक शात्रों में दो एक शात्रों की आटी पीसी आर जाच करोणा पॉजिटिव आते हैं सोमवार को IIT पटना के बीटा इसित कैंपस में हर कंप मच गया रिपोर्ट आने के बाद उनके संपर्क में आय करीब 41 शात्रों की जाच कराए गई जिन में से 16 की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है जिसके बाद IIT कैंपस में एक सप्ता के लिए अकैडमिक सेशन सहित सारी ग देवगर में करोना संक्रमन की स्थिती भयावा होती जा रही है करोना के बड़ते संक्रमन को देखते हुए जिला प्रशाशन काफी अलट हो गया है देवगर DTO P.Barlak के नितुट में चिकिसक टीम ने बस स्टैंड परिसर में करोना जाच्छी भी लगवाया और बस से सफर करने वाले यात्रियों का करोना टेस्ट भी करवाया आपको बदा दे कि अभी देवगर में करोना के तक्रीबन 110 एक्टिब मरीज है वहीं बीते 24 घंटों में 8-8 नए करोना संक्रमित मरीज पाई गए है लगतार बढ़ रही करोना संक्रमन के मामली को लेकर बगहा के भगत सिंग चौक पर मास्क जाच अभियान चलाए गया इस अभियान में SDPO, अंचलादीकारी, सहित आने पुलिस करवियों ने शेहर के लोगों से मास्क पहने की अपिल की होई बीना मास्क पहने लोगों से जुर्माना भी वसूल आ गया है जैनाबाद में DM और SP ने शेहर के भीविने चौक चौराहों पर पहुँचकर मास्क चेकिंग अभियान चलाए दोनान जिला प्रशाशन ने लोगों से मास्क पहने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपिल की है